हेलो साथियों, मैं Saurav Kumar Singh और शिक्षक बहाली के मुद्दे पर दो तीन मुद्दा है, जो दो तीन जो टॉपिक है उस पर हम आपके चर्चा करेंगे आपके साथ। और कई अभ्यर्थियों का लब मुझे लगता है कि सैकड़ों अभ्यर्थी फ़ोन कॉल और मैसेज कर रहे हैं कि आंदोलन की अगली तिथि जो है वो तय की जाए, ने date fix किया जाए। सप्लीमेंट्री result की मांग को लेकर लगातार उपापोह की जो स्थिति है और सब स्थिति के लिए लगातार बीपीएससी और शिक्षा विभाग की तरफ से जो नोटिस जारी किया जा रहा है। तो आपको बता दें कि जो सूची भेजी गई थी शिक्षा विभाग की तरफ से बीपीएससी को और फिर दोबारा फिर बीपीएससी ने जब भेजा तो उसको वापस कर दिया गया। तो जिला आवंटित करने को लेकर हमने एक पहले भी एक वीडियो बनाया था और आपको बताया था कि हो सके सीटें बढ़ी, क्योंकि सीटें बढ़ने की पूरी संभावना है और निश्चित रूप से सप्लीमेंट्री result की मांग को लेकर जो शिक्षक अभ्यर्थियों या हम सब की जो डिमांड है वो बिल्कुल जायज़ है साथियों। जैसे कि पता है कि कई न्यूज़पेपर के माध्यम से या न्यूज़ चैनल इस बात की पुष्टि कर रहे हैं कि लगभग संतानवे हज़ार पद पर ही जो है ज्वाइनिंग हुआ है, यानी टी आर ई वन प्रथम फ़ेज़ की बहाली में जो शिक्षक बहाली का मुद्दा है उसमें वन टू फाइव से लेकर इलेवन ट्वेल्व तक, यानी प्राथमिक से लेकर उच्चतर माध्यमिक तक टी जी टी, पी जी टी और टी आर ई सब जगह तीनों फ़ेज़ में जो है इसमें तीनों सीटों तीनों जगहों पर अभी तक मात्र संतानवे हज़ार लोगों की ही ज्वाइनिंग हुई है। जो दो जो पद रिक्त हैं उस पद का क्या होगा, क्या शिक्षक बहाली के मुद्दे पर कहा सा, सा, सारी चीज़ें जो है वो इसी प्रकार से होंगी। तो सब अभ्यर्थियों के मन में सवाल था और जो जिसका जवाब था कि एक प्रोटेस्ट होने की ज़रूरत है। तो सब आपको बता दें कि प्रोटेस्ट की तिथि जो है सब कुल मिलाकर अभी तय हो गई है कि 19 तारीख के दिन यानी 19 दिसंबर 2023 गांधी मूर्ति गांधी मैदान के पास आप भारी संख्या में जमा होंगे साथी अभ्यर्थी, और उसके बाद आगे क्या हम लोग करेंगे वो वहाँ से तय होगा, लेकिन आपको आना है। इसके बाद अब आंदोलन मुझे नहीं लगता है कि कोई ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन आपकी संख्या अगर तीन हज़ार चार हज़ार की संख्या में, क्योंकि आप लाखों की संख्या में हैं और लगातार प्रोटेस्ट कर में हम लोग जब हिस्सा लेते हैं तो आप लोग की तरफ से कोई विशेष पहल नहीं होती है। खाली कमेंट करना कि हम आ जाएँगे या वीडियो देखना, कई कई यूट्यूबर चैनल को आपने वीडियो देखकर आपने समझ लिया है कि ये करेंगे तो वो वहाँ हो रहा है। कई चीज़ें हो रही हैं, कोर्ट केस की भी तैयारी चल रही है, कुछ पिटिशनर भी बनने बने हैं, कुछ पिटिशनर बनेंगे, कुछ और भी तैयारी हो रही है। तो डेट ऑफ बर्थ को लेकर भी तैयारी चल रही है केस के लिए। वन टू फाइव यानी एक से पाँच नंबर वाले हैं उनकी भी अगर सीटों की संख्या बढ़ती है तो निश्चित रूप से सप्लीमेंट्री result के मांग को लेकर सत्ताईस सौ ही रिजल्ट नहीं, जो पद रिक्त है सभी पर सप्लीमेंट्री result आना चाहिए। जैसा कि साथियों पता है कि दस हज़ार लोगों ने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन नहीं कराया, तो वो सप्लीमेंट्री result का मांग है, सप्लीमेंट्री result पर वो मामला आएगा, वो वेटिंग लिस्ट में जाएगा ही नहीं। और सारी चीज़ें अब बिल्कुल क्लियर हो गई है कि आपके मन में जो अंतर्द्वंद है या कोई सवाल है तो सबके मन में था कि पंद्रह तारीख के दिन परीक्षा यानी आज सेकेंड फ़ेज़ की बहाली की अंतिम परीक्षा है। उसके बाद दरोगा यानी बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के द्वारा आयोजित पीटी परीक्षा जो है दरोगा की, वो सत्रह दिसंबर को है। तो सारे परीक्षार्थी इसमें से भी लगभग मुझे लगता है कि परीक्षार्थी दरोगा के परीक्षा में बैठेंगे ही तो वो परीक्षा की तैयारी में जाएँगे सत्रह को, अठारह को सब लोग वापस आ जाएँगे। तो उन्नीस तारीख के दिन बैठक आयोजित है, उन्नीस तारीख के दिन प्रोटेस्ट का date fix हो चुका है। लेकिन अगर आपकी संख्या अगर पचास सौ या डेढ़ सौ रही तो मुझे लगता है कि प्रोटेस्ट उससे नहीं हो पाएगा। लेकिन अब जो आपके मन में कई सवाल है कि हम नहीं आ पाए या ये हो गया वो हो गया, तो ये अंतिम तारीख है। अगर आप नहीं आते हैं, किसी एक व्यक्ति और मेरा आप पर मेरे पर छोड़ देते हैं, तो एक बात जान लीजिए कि इसी तरह से चीज़ें होगी और आप और हम मिलकर कुछ भी नहीं कर पाएँगे साथियों। इसलिए उम्मीद करते हैं कि भारी से भारी संख्या में उन्नीस तारीख के दिन, उन्नीस दिसंबर के दिन आप गांधी मूर्ति गांधी मैदान के पास दस बजे सुबह जमा हो जाए। अगर मन में किसी प्रकार का सवाल है कि ये नहीं होगा वो नहीं होगा, तो सप्लीमेंट रिजल्ट की मांग को लेकर एक जोरदार आंदोलन की तैयारी है और निश्चित रूप से अपने आंदोलन के माध्यम से बिहार सरकार, बीपीएससी और शिक्षा विभाग को हम लोग बताएँगे कि छात्र एकता क्या होती है। और सप्लीमेंट रिजल्ट की मांग को लेकर जैसा कि चेयरमैन सर स्पष्ट बता रहे थे, पच्चीस अक्टूबर के दिन ट्वीट किया था कि ड्रॉप आउट को बाहर करेंगे, मल्टीपल रिजल्ट वाले बाहर करेंगे, या जो अनक्वालिफाइड लोग हैं उनको बाहर करेंगे, फर्जी तरीके से जो प्रमाण पत्र डिग्रीधारी है उनको बाहर करेंगे। और कई लोग, हजारों लोग के पास जो प्रमाण पत्र थे डिग्री, कई सीटेट फेल है, किसी के पास डीएलएड की डिग्री नहीं है, कई के पास एस टी की डिग्री नहीं है, तो आदि आदि गलत प्रमाण पत्र के आधार पर हजारों लोगों ने नियुक्ति लिया, उसको बाहर का रास्ता अगर दिखाया गया है तो खाली बची सीटों पर भी सप्लीमेंट रिजल्ट आनी चाहिए। और सारी चीज़ें बिल्कुल अब बिल्कुल क्लियर है, इसलिए आपके मन में किसी तरह का सवाल आपको नहीं रख, नहीं रखना है। और कोर्ट संबंधी जो तैयारी है वो तैयारी चल रही है, आप डॉक्यूमेंट भेजें, आप जो भी चीज़ है उसके संबंधित चीज़ें उसको आप भेजें और निश्चित रूप से सारी तैयारी जब हम लोग कर लेंगे तो हम लोग कोर्ट की तरफ भी मूव करेंगे। लेकिन एक आंदोलन की ज़रूरत है साथियों। दूसरी तरफ शिक्षा विभाग की तरफ से, यानी शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव के के पाठक की तरफ से जो तुगलकी फरमान निकाला जा रहा है, कभी व्हाट्सएप चैट पर अगर आप बात करते हैं तो उस पर कार्रवाई, कभी धूप पर बैठ के धूप में बैठ जाते हैं तो उस पर कार्रवाई। कई लोगों के पास बहुत सारे प्रावधान हैं, आपको पंद्रह किलोमीटर के दायरे में भी रहना है, तो अरे भाई पंद्रह किलोमीटर रहे चाहे पच्चीस किलोमीटर रहे, जो दायरा है स्कूल आने का वो ससमय स्कूल अगर नहीं आते हैं तब आप कार्रवाई कर सकते हैं। तो बहुत ऐसी चीज़ें हैं, आप संघ नहीं बना सकते हैं, व्यक्ति की आज़ादी की को अनछुन नहीं कर सकते हैं, उस पर आपका प्रावधान है, उसमें आपकी रुकावट है। संविधान के अनुच्छेद उन्नीस क्या कहता है आप सब देख लीजिए, उसका पता हो जाएगा।
तो कई चीज़ें हैं बीपीएससी और शिक्षा विभाग के पास। अभी दो ही अफसरों का बोलबाला है, एक है एसीएस के के पाठक, दूसरे बीपीएससी चेयरमैन अतुल प्रसाद। और सारे जो चीज़ें कवायद बिहार में शिक्षक बहाली के नाम पर हो रही है, सेकेंड फ़ेज़ की बहाली की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। ओ एम आर सीट लगातार ये बताया जा रहा है कि अपलोड किया जा रहा है पहले की परीक्षाएँ में सात तारीख, फिर आठ तारीख, और कई कई चीज़ें हैं। तो साथ ही आपसे एक ही आग्रह है, जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी इस वीडियो को अगर देख रहे हैं तो आपसे आग्रह करते हैं कि सप्लीमेंट्री result की मांग को लेकर आप भारी से भारी संख्या में उन्नीस तारीख के दिन आ जाएँ। अभी से मात्र चार दिन है, तो आप समझ सकते हैं कि हम आपको प्रेस के माध्यम से आपको सूचित भी कर रहे हैं, अपने चैनल के माध्यम से सूचित भी कर रहे हैं, और आपसे गुजारिश करते हैं कि आप प्लीज़ सब्सक्राइब मेरे चैनल को करें ताकि आप तक हम पहुंच सके और आपकी बात जो है, आपकी समस्या हम तक आ सके साथियों। और अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको लेकर कवायद आगे बढ़ी है। इतना ज़रूर है कि शिक्षक अभ्यर्थियों के मन में जो अविश्वास का भाव बीपीएससी चेयरमैन की तरफ से आया है, बीपीएससी चेयरमैन निश्चित रूप से सप्लीमेंट्री result की मांग को लेकर अपनी बातों से मुकर गए, लेकिन छात्र अभ्यर्थी की मांग बिल्कुल जायज़ है और 19 तारीख के दिन एक जोरदार आंदोलन की तैयारी चल रही है साथियों। इसलिए आप भारी से भारी संख्या में मौजूद हों। और आगे की चीज़ें क्या होगी, क्या सप्लीमेंट्री result के लिए छात्रों अभ्यर्थियों की मांग क्या कैसे है, उचित है नहीं है, आदि आदि कई चीज़ों पर आपको हम बताएंगे। लेकिन इतना ज़रूर है कि कुछ न कुछ तीसरे यानी सेकेंड सप्लीमेंट्री result की मांग हो रही है और उसकी भी सीटें जो है वो जल्द से जल्द आपको बताई जाएगी। ठीक है साथियों, धन्यवाद, जय हिंद।